आपका आकलन विजय? और यहां पर देखिए, अभी जब स्मिता ने कहा कि एंटी इनकम्बेंसी की कार्ड ढूंढ ली, शिवराज का चेहरा नहीं दिखाया गया, पर शिवराज और लाडली बहन योजना, महिला फैक्टर, क्या ये वो कहते हैं ना अपसेटिंग द एप्पल कार्ट कि खेल बदल दिया, कुछ ऐसा भी दिखता है क्या?
देखिए, एक तो बड़ा फैक्टर है लाडली बहन, लेकिन स्मिता जी जो हैं वो डेली ट्रैकर जो होता है ना, उस संस्था को हेड करती हैं, तो वो भले ही आज थोड़ा सा रिजर्व होकर बात कर रही हैं, लेकिन वो तो हर दिन ट्रैक करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
उनकी लीडरशिप में वो संस्था जो है दिन भर अपने इलाके में रहती हैं, तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझती हैं।
हम्म
शिवराज जी को और मध्य प्रदेश को समझने के लिए, जैसे स्मिता जी ने कहा ना कि वहाँ पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म में कमलनाथ जी ने इलेक्शन लड़ा, लेकिन इन पांचों राज्यों में आप पहली बात देखी कि जहां भारतीय जनता पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप ने कहा कि एमपी के मन में मोदी और मोदी के मन में एमपी,
हम्म हम्म
वहां पर किसी और राज्य में इस तरह का इलेक्शन नहीं लड़ा गया कि प्रधानमंत्री के नाम पर सीधे सीधे से आप आ गए हो। तो वो एक बड़ा फैक्टर है कि उससे काम हुआ। और शिवराज जी को नहीं देकर मुझे लगता है वो फ़ायदा ही हुआ है कि उनकी एंटी इनकम्बेंसी रही हो, लेकिन शिवराज जी बहुत अनपॉपुलर हो ऐसा इस पूरे कैंपेन में नहीं दिखा। और लाडली बहन योजना
एंटी इनकम्बेंसी थी तो 160 सीटें तो नहीं देंगे कि जी वो सिर्फ एंटी इनकम्बेंसी काटने से 160, इससे तो ये लगता है शिवराज सिंह चौहान की लोकप्रियता कितनी जबरदस्त है।
नहीं देंगे, हाँ, इतना एंटी इनकम्बेंसी, लेकिन लाडली बहन योजना ज़्यादा थी और लाडली बहन योजना ने शिवराज जी को बहुत पॉपुलर बनाया और उस सरकार की एंटी इनकम्बेंसी को काट करने में भी मदद की है। लेकिन अब वो उनके सातों एमपीज ने क्या अलग अलग क्षेत्रों में मदद की है, ये तो अब नतीजे जब आएंगे तब देखने में होगा। लेकिन
दिबांग, आप किस तरह से देखते हैं ये शिवराज सिंह चौहान की पर्सनल इक्विटी और आठ महीने पहले जो लाडली बहन योजना और ये तमाम जो जनकल्याणकारी नीतियां चलाई उसका जादू है, या ये दरअसल दूसरी तरफ का खेल है कि कांटे की टक्कर होगी, कहीं बीजेपी पिछड़ ना जाए और इसमें चेहरा ना देना और मंत्रियों को उतार देना वो सब शामिल है?
जी। अंग्रेजी में एक कहावत है ना, हिंदी में भी ज़रूर कुछ ऐसी होगी कि save a penny for those who are out of step. तो मैं बाकी जो कह रहे हैं उनसे फिर एक अलग तरीके से तिरछा होके खड़ा होके इसको दिखाता हूँ आपको।
हाँ।
आ, तो जो लोग ये आंकड़ा बता रहे हैं डेढ़ सौ से ऊपर का, उनसे मैंने बात की कि भाई आप ये जो आंकड़ा बता रहे हैं ठीक है, इसकी वजह क्या है?
हाँ।
तो वो ये बचा बता रहे हैं इसकी वजह संदीप कि महिलाओं ने जमकर वोट दिया शिवराज सिंह चौहान को, क्योंकि लाडली बहना योजना बहुत ज़्यादा मजबूत योजना रही।
हम्म हम्म
अब आप इसके इसका जो लबो लुबाब उनका जो मेन आर्ग्यूमेंट है वो यही है। अब आप इस मेन आर्ग्यूमेंट को अंदर खोल के देखें, यानी साढ़े पाँच करोड़ मतदाता हैं,
हम्म
सवा दो करोड़ महिला मतदाता हैं।
हम्म।
अब लाडली बहना योजना जो है वो एक करोड़ दस लाख बहनें उससे कवर होती हैं, वहाँ पर आधी रह जाती हैं।
हम्म।
जो रह गई हैं वो जाहिर है बहुत ज़्यादा नाखुश हैं कि हम रह गए।
हम्म।
दूसरी बात, जो मिडिल क्लास की महिलाएं हैं वो बहुत ज़्यादा नाखुश हैं कि आप हमारा टैक्स पेयर का पैसा लेकर इन भाइयों को दे रहे हैं, इसका क्या मतलब है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तीसरी बात, लाडली बहना योजना में ही पैसे दिए जा रहे हैं, बाकी जो योजनाएं हैं उनके पैसे काटे गए हैं और यहाँ डाइवर्ट किए गए हैं।
हम्म।
अब उसमें विडोज़ को जो पेंशन मिलती थी वो है, जो ओल्ड लोगों को, बुज़ुर्गों को मिलती थी वो है, तो वो सारे सब नाराज़ बैठे हुए हैं। तो आप ये देखिए कि हम ये जो देखिए आंकड़ा कोई भी हो उसके पीछे वजह मजबूत होनी चाहिए, तो कम से कम आपकी बात टिकती है।
हम्म।
हम आपका जो आर्गुमेंट है एक तरीके से आ, सही शब्द नहीं मिला, पर उसकी हम बखिया उखेड़ रहे हैं कि आपकी योजना सही नहीं बैठ रही है।
हम्म। हम्म।
तो क्या कोई दूसरे कारण हो सकते हैं कि आपने दिया, वहां मैं नहीं जाना चाहता हूं।
तो यहां एज बीजेपी को है, कांग्रेस को है?
मैं यहां पर साफ कांग्रेस को है, क्योंकि आप जो बीजेपी की एज की वजह बता रहे हैं वो अपने आप में खरी नहीं उतर रही है।
हम्म। साफ कांग्रेस को एज है।
सारी महिलाओं को उसका फायदा नहीं हो रहा है।
तो कसौटी पर
सवा दो करोड़ महिलाएं वोटर हैं, वो
वो आपने बात कही, मतलब आपने कसौटी पर परखा, दिबांग की कसौटी पर वो खरा नहीं उतर रहा है, वो कारण।
खुद मुख्य खुद मुख्यमंत्री कह रहे हैं 130, 132, 140 तक मुख्यमंत्री बता चुके हैं।
हम्म।
आप मुख्यमंत्री के असेसमेंट से भी 10 कदम <laughs> 10 आगे जा रहे हैं, 20।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।